हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है टी टाइम snacks. आप इसे शाम की चाय के साथ खा सकते हैं, आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं और सबसे ज़्यादा ख़ास बात है कि घर के ही कुछ सामान से ये आसानी से बन जाता है, बिल्कुल भी तेल नहीं सोखता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा मिर्ची। तो मेरे पास दोनों तरह की मिर्ची थी, दोनों मैं कट कर ली। साथ में ही एक टुकड़ा अदरक का, अदरक को छोटे में कट करें और आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए ज़रूर से डालें। अब इन सभी चीज़ों को पीस लेंगे। अब देखिए हमने बिना पानी डाले हुए पीस लिया है इसे। अब इसे साइड में रख देते हैं। अब लेना है एक कढ़ाई। कढ़ाई में एक कप पानी डालेंगे, साथ में उसी में डाल देंगे एक चम्मच जो हमने पीस के रखा था अदरक, मिर्ची और अजवाइन को, वो थोड़ा सा बारीक कट किया हुआ हरा धनिया पत्ती। मेज़र आप कोई भी कटोरी या ग्लास से कर सकते हैं, छोटे साइज़ का ग्लास से। आज मैं यहाँ पे कप से मेज़र कर रही हूँ। अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और एक बार मिक्स कर लेते हैं। पानी अच्छी तरह से उबल गया है। अब इसमें डाल देंगे एक कप चावल का आटा। चावल के आटे की जगह आप सूजी भी डाल सकते हैं, लेकिन चावल का आटा से ये ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। अब इस तरह से डाल के मिक्स कर देना है, पकाना नहीं है। जब इसे मिक्स करें तो ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम ऑफ करके ही मिक्स करें। इसे हमें पकाना नहीं है, सिर्फ गर्म पानी में मिक्स करके चावल आटे को रखना है। देखिए अभी ये पूरा ड्राई लग रहा है, तो क्या करेंगे, इसे ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट में ये भाप से पक जाएगा। अब 10 मिनट हो गया है, कवर हटा लेते हैं। कवर हटाने के बाद ये थोड़ा-थोड़ा अभी गर्म है, तो अभी कुछ भी नहीं करेंगे, सिर्फ एक बार इस तरह से मिक्स कर देंगे और थोड़ा देर और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये हल्का हल्का ठंडा हो गया है, तो अब क्या करेंगे, इसे एक बड़े बर्तन में किसी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप देख सक रहे हैं कैसे गुठलियाँ बनी हुई है। जब तक आप इसे हाथ से मैश नहीं करेंगे तो अच्छी तरह से ये डो के फॉर्म में नहीं आएगा। अब इसे अच्छी तरह से हाथ से इस तरह से मसल मसल के मिक्स करेंगे, जैसे चिकना लोई बनाते हैं ना वैसे बनाना है। और हल्का हल्का हाथ से ना प्रेशर देके मैश करना है। आप देख सकते हैं हमने एक ही कप चावल का आटा लिया है, लेकिन कितना सारा बन के रेडी हो गया है। जैसे जैसे चावल आटे को मिक्स करते जाएंगे वैसे ही ये डो के फॉर्म में आ जाएगा। लेकिन अभी चिपचिपापन है इसमें, तो क्या करेंगे हम थोड़ा सा इसमें तेल डालेंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, बस आधा चम्मच ही डालेंगे कि सिर्फ ऊपर से चिकना कर लें, हाथ में चिपके नहीं। अब देखिए एकदम सॉफ्ट आटा लग के रेडी हो गया। अब इसे एक मीडियम साइज़ का लोई बनाएंगे और बाकी का इसे कवर करके रखेंगे, नहीं तो सूख जाता है। तो देखिए मैं एक मीडियम साइज़ का लोई बनाई हूँ। अब इसमें हल्का सा तेल लगाएंगे, क्योंकि यदि आप तेल नहीं लगाएंगे तो ये चिपकने लगता है चकला में भी और बेलन में भी। अब इसे मीडियम साइज़ का बेल लेंगे।
ये एकदम सॉफ्ट रहता है तो बेलने में हल्के हल्के हाथ से बेलना पड़ता है, नहीं तो आप यदि ज़्यादा प्रेशर डालेंगे इस पर तो ये पूरा फट जाएगा रोटी। अब देखिए मीडियम साइज़ का हमने बेल के रेडी कर लिया, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखा है और मोटा भी नहीं है। अब इसे कट कर लेंगे। तो किस तरह से कट करेंगे, पहले साइड में इस तरह से जो हल्का फटा फटा हुआ है ना उसे निकाल लेंगे। अब इस तरह से पतले पतले स्ट्रिप में कट कर लेंगे। जिस तरह से आपको कट करने का मन है उस तरह से आप कट कर सकते हैं। यदि आपको छोटे छोटे पीसेस में कट करने का मन है तो आप छोटे छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं, लेकिन आज मैं देखिए एकदम पतले पतले में लंबे में कट करी हूँ। बस अब इसी तरह से बाकी को भी कट करके रख लेंगे। अब इसे डीप फ्राई करेंगे। उसके लिए तेल गरम करेंगे, तेल मीडियम गरम करेंगे। उसके बाद गैस का आंच लो कर देंगे। लो फ्लेम में इस तरह से सारे पीसेस को डाल देंगे। एक बार में जितना आएगा उतना ही डालना है और एकदम लो फ्लेम में इसे तलने के लिए छोड़ देंगे। अब फिर से एक बार पलट लेते हैं। पलट के एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। अब ये पूरा अच्छी तरह से एकदम क्रिस्पी हो गया है। क्रिस्पी होने के बाद इसका कलर चेंज नहीं होगा क्योंकि ये चावल आटे का बना हुआ है। तो बस इस तरह से सारे को हम निकाल लेंगे और बाकी का भी हम सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। इसमें हमने तेल नहीं डाला था मोयन में, तो ये तेल बिल्कुल भी सोखता नहीं है, एकदम ड्राई बन के रेडी होता है। अब ये सारा चावल का पापड़ी बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ, ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है। आप इसे इस तरह से तोड़ेंगे तो ये एकदम एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनता है और हमने इसमें मोयन भी नहीं दिया है तो तेल भी बिल्कुल नहीं सोखा है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।